हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज हमारे हाथ में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग bluetooth speaker है जो है sony का S R S X B twenty one, जिसकी हम लोग करने जा रहे हैं आज unboxing और review. तो वीडियो के साथ बने रहिएगा, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं हम लोग इसकी बॉक्स पैकिंग की। तो बॉक्स पैकिंग आप देख,
अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का भी आइकॉन दबा दीजिए।
बहुत ही अच्छी तरह से पैक किया हुआ है और ऊपर आपको आपके जो bluetooth speaker है उसकी एक झलक देखने को मिल जाती है। और साथ ही साथ यहाँ पे इसका मॉडल नंबर, sony का ब्रांडिंग आपको देखने को मिलेगा विथ एक्स्ट्रा बास, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्रांडिंग किया हुआ है। और यहाँ पे कुछ इसके स्पेसिफिकेशन दिए हुए हैं, जैसे कि ip67 है ये, यहाँ पे ट्वेल्व आवर्स का आपको बैटरी बैकअप मिल जाएगा, लाइव sound का ऑप्शन है, पार्टी बूस्टर है और बहुत सारे फीचर्स है इसके अंदर। और sony ने इसके लिए एक एप्लीकेशन भी लॉन्च किया हुआ है दोस्तों, जिसका नाम है म्यूज़िक सेंटर, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। आप ये एप्लीकेशन एंड्रॉयड आईओएस दोनों पे डाउनलोड कर सकते हैं और इसकी मदद से आप अपने speaker में बहुत सारे सेटिंग और sound बोर्ड को कनेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों बॉक्स आप देख सकते हैं, बॉक्स बहुत ही अच्छा पैकिंग किया हुआ है। और ये जो speaker आता है दोस्तों, ये आता है वन ईयर वारंटी के साथ, जो आप ऊपर देख पाते रहेंगे। अब दोस्तों फटाफट बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं इसके अंदर हमको speaker कैसा देखने को मिलता है। दोस्तों बॉक्स ओपन करते ही सबसे ऊपर अपने को देखने को मिल जाता है bluetooth speaker, जो बहुत ही अच्छा है। थोड़ा वेट में थोड़ा हैवी है, बट देखने में बहुत ही अच्छा डिज़ाइन दिया है। ऊपर जो ये फिनिशिंग है कपड़े की, वो भी बहुत अच्छा लग रहा है देखने में। और आप देख सकते हैं जैसा कि अभी फ़िलहाल इसको रखते हैं साइड में और बात देखते हैं कि हमें बॉक्स में और क्या-क्या देखने को मिलता है। बॉक्स में दोस्तों इसके नीचे हमको देखने जा को मिल जाता है इसका कुछ मैनुअल, आपको इंस्ट्रक्शन मैनुअल देखने को मिल जाएगा, कैसे आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं और कैसे क्या इसको यूज़ कर सकते हैं। उसके नीचे आपको देखने को मिल जाता है वारंटी कार्ड, आपके डिवाइस का जो वन ईयर वारंटी के साथ आता है। और उसके नीचे है इसका चार्जिंग केबल। तो बॉक्स के अंदर और कुछ नहीं है दोस्तों, इसको रखते हैं साइड में और बात करते हैं अब हमारे speaker की। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं ये जो speaker है बहुत ही अच्छा दिख रहा है, ड्यूल speaker है, देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। और ऊपर यहाँ पे सामने sony के ब्रांडिंग की हुई है। और ये जो आप देख रहे हैं वाइट कलर में ट्रांसपेरेंट डिज़ाइन दोस्तों, ये एक्चुअली में एलईडी लाइट है, इसके अंदर लाइट जलेगा जब हम ऑन करते हैं तो। और यहाँ पे आपको ऑन ऑफ का बटन देखने को मिल जाता है, वॉल्यूम का, bluetooth और प्ले एंड पॉज का देखने को ऑप्शन मिलता है। इसके अंदर आपको दोस्तों इनबिल्ट माइक का भी ऑप्शन देखने को मिलता है, जिससे आप फ़ोन वगैरह पर बात भी कर पाएंगे। और यहाँ पे ये जो छोटे-छोटे रबड़ के नोज़ है दोस्तों, ये स्टैंड देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे साइड में दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे सेटिंग के बटन्स है इसमें, जो आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको ऑडियो इनका ऑक्स का ऑप्शन मिल जाता है, चार्जिंग बोर्ड मिल जाता है, लाइट का, रीसेट का, और तीन चार बटन्स और भी मिलते हैं जिसके बारे में हम लोग आगे बात कर लेंगे।
तो दोस्तों जैसे ही आप हाथ में लेंगे तो आपको फील होता है जो ये बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी का speaker बना हुआ है और देखने में भी बहुत अच्छा लुक दिया है। तो दोस्तों इसको ऑन करने के लिए सिंपली आपको पावर का बटन प्रेस करके रखना है और जैसे ही आप प्रेस रखेंगे यहाँ पे आपको इंडिकेशन दिख जाता है पावर ऑन का और यहाँ पे bluetooth का लाइट ब्लिंक कर रहा है। जैसे आप इसको पेयर कर लेंगे तो ये कांस्टेंट हो जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं लाइट ऑन हो चुका है एलईडी का। तो आप चाहिए तो ये लाइट को आप बंद भी कर सकते हैं, यहाँ से बटन है, अगर आपको लाइट नहीं चाहिए तो आप यहाँ पे प्रेस करके रखेंगे और ये लाइट बंद हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये लाइट का बटन दिया हुआ है। तो दोस्तों इसको कनेक्ट करते हैं हमारे मोबाइल से और चेक करते हैं sound क्वालिटी कैसी है और बाकी की बातें बाद में करेंगे। और आप देख सकते हैं जो लाइट है कांस्टेंट हो चुका है। अब मैं कुछ म्यूज़िक प्ले करता हूँ और देखते हैं इसकी sound क्वालिटी कैसी है। दोस्तों अब चालू करते हैं इसका एलईडी लाइट, देखते हैं कि वो म्यूज़िक पे कैसा काम करता है। उसके लिए सिंपली आपको लाइट का जो बटन है इसको एक बार प्रेस करना है और अब जैसे ही प्रेस करके रखेंगे कुछ सेकंड के लिए, अब देख सकते हैं ये लाइट ऑन हो चुका है। और अब जैसे ही म्यूज़िक बजाएंगे ये लाइट ब्लिंक करना चालू करेगा म्यूज़िक के साथ। तो दोस्तों आप लोगों ने इसका sound सुना, sound बहुत ही अमेजिंग है, नो डाउट sound वाइज बहुत ही अच्छा speaker है। और दोस्तों इसके अंदर एक और फीचर्स आता है पार्टी चेन का, जिसके अंदर अगर आपके पास और से और भी speaker है तो उसको आपस में आप लूप कर सकते हैं। लूप होने के बाद आपके सारे speaker एक साथ बजेंगे। ये जो पार्टी चेन का फंक्शन है ये अप टू हंड्रेड speaker को सपोर्ट करता है। और साथ ही साथ दोस्तों इसका जो एप्लीकेशन है म्यूज़िक सेंटर sony का, जिसकी मदद से आप इसके अंदर डिफरेंट टाइप के sound जो है उसको सेट कर सकते हैं। बहुत सारे फीचर्स है जिसको आप एक्टिवेट कर सकते हैं। तो नो डाउट दोस्तों ये बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी का bluetooth speaker है। अगर आपको भी एक बहुत ही अच्छा sound वाला bluetooth speaker चाहिए तो आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया रहेगा। पसंद आया है तो हमारे वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, जय हिंद।